वही शाजहापूर के कलान थाना श्वेतर में समाज को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है 10 रुपए का लालच देकर रिवक ने 4 साल की बच्ची को अपनी हवस का शिकार बनाया बच्ची के चिलाने पर परिजन ने मौके पर पहुँच कर रिवक को पकड़ा और पुलिस के हवाले कर दिया पुलिस अधिकारियों ने बच्ची के परिजन को आरुपी के खलाफ कड़ी कारवाई करने का भरोसा दिलाया है अधिकी थी वह आपकी कौन थी अधिकी थी उसके साथ क्या हुआ पुरा मामला बताईए यह पूचने दस रुपे दबाने बुलाया यह उसने गई दस रुपे दूँआ यह उसने नेकरा घॉला अचा आपको कैसे पता चला जब यह बारदात हो गई थी आप वहां अधिकी थी पता चला तरही मैंने अपनी बावी को बता दिया थी आपको को ग्राम बारां खुर्द थाना कालान में एक चार साल की पच्ची के साथ एक सोर दोरा चोन सोसन का प्रियास किया गया जिस पर कलाम पुर्स दोरा पुरंत कारवाई करते हुए परवारी जनों की अब योग पंजीकरत किया गया है नामत के सोर अवचारी को हिरासत में ले दिया गया है बच्ची को मेडिकल के लिए भेज दिया गया है अवचारी की उमर के बारे में जानकरी की जारी है दूरा मामला हुगा क्या हुगा था वो लड़की थी वा